Hello everyone, CEP Classes पर एक बार आपका फिर से स्वागत है और आज है बहुत बड़ा दिन, बहुत बड़ा अपडेट। किसके लिए है ये अपडेट? ये अपडेट Delhi university में जो SOL है उनके सारे स्टूडेंट्स के लिए है, जो लोग हैं ba programme में। जी हाँ, ba programme वाले बच्चे जिनका Second Semester का Internal Assessment वो लोग अपना नहीं दे पाए थे, उसके लिए नई datesheet रिलीज़ की जा चुकी है। पूरा की पूरा डिटेल आपको इस वीडियो में, अ, दिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से आपको अपनी datesheet को डाउनलोड करना है। तो ba programme Second Semester के स्टूडेंट्स जो अपना Internal Assessment नहीं दे पाए थे उनके लिए ये वीडियो खास बनाया जा रहा है। तो अगर आप पहली बार आए हो चैनल पर तो बेल आइकन प्रेस करके ये चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। और सोशल मीडिया पे भी मैं अवेलेबल हूँ, लिंक मैंने सभी का डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर जो ba programme के Second Semester के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने Internal Assessment नहीं दिया किसी भी वजह से, उनका Internal Assessment रह गया, तो आपको अपनी datesheet के लिए कहाँ जाना है। देखिए, सबसे पहले आपको SOL की वेबसाइट ओपन करनी है और सबसे ऊपर राइट साइड में देखेंगे लिखा हुआ कंटिन्यू टू वेबसाइट, उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने SOL की वेबसाइट खुलेगी और यहाँ पर आप देखेंगे जो फोर्थ लिंक है ब्लू कलर में लिखा हुआ है UG internal assessment IA datesheet, इस पर मैं क्लिक करता हूं अगर, तो जैसे मैंने क्लिक किया यहाँ पर मेरे सामने एक नई विंडो ओपन हुई जहां साफ साफ मेंशन है UG internal assessment, internal assessment datesheet for semester 2 exam second phase. ये second phase हो रहा है। अभी यहाँ लिखा हुआ है एक्सेप्ट ba programme, but घबराइए मत, आप नीचे जैसे ही आएंगे यहाँ पर देखिए अब ba programme की भी Internal Assessment की datesheet जो कि second phase की है वो इसमें डाली जा चुकी है। तो चलिए इस वाले लिंक पर हम क्लिक करते हैं। जैसे मैंने इस वाले लिंक पर क्लिक किया, अब ये फाइल आपके सामने ओपन होगी। तो देखिए ये Internal Assessment की आपकी datesheet है। जितने भी बच्चों ने Second Semester का अपना फर्स्ट फेज का Internal Assessment, मैं ba programme वाले बच्चों की बात कर रहा हूं, नहीं दिया था, उनके लिए ये datesheet एप्लीकेबल है। तो देखिए चलिए इस datesheet को देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है कि फीमेल जो हैं उनका टाइमिंग है सुबह 10 बजे का और जो मेल स्टूडेंट्स हैं उनका टाइम है दोपहर को 2 बजे का। 25 अगस्त से आपका ये स्टार्ट होगा। देखिए मैं आपके साथ datesheet थोड़ी सी डिस्कस करूंगा, बाकी मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर पूरी की पूरी datesheet डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए 25 अगस्त को पहला पेपर है, उसके बाद पहले आपके डीएससी वाले जो सब्जेक्ट्स हैं उनका पेपर हो रहा है। 25 के बाद आपका पेपर 26 को, फिर 29 को, ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हो। फिर 31 अगस्त को पेपर है, फिर 1 सितंबर को आपका पेपर है। ये पूरी datesheet है आपकी सारे ही सब्जेक्ट्स की ba programme, ठीक है। 3 सितंबर को आपका पेपर है, यानी कि 25 अगस्त को स्टार्ट होगा आपका ये exam internal assessment second phase, और 3 सितंबर को, थर्ड ऑफ सितंबर को आपका आखिरी पेपर है भारतीय भक्ति परंपरा और मानव मूल्य का, ठीक है। आपको जो जिस तरीके से आपने पहले Internal Assessment दिया था फर्स्ट फेज में, बिल्कुल वैसे ही डिट्टो अभी भी देना है। लॉगिन करके अपने पोर्टल पर आपके पास वहाँ लिंक वगैरह सब कुछ डिटेल प्रोसीजर ऑलरेडी एक वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ। तो सारा की सारा प्रोसीजर वही रहेगा जो आपने फर्स्ट फेज में आपने फॉलो किया होगा या फर्स्ट सेमेस्टर में आपने फॉलो किया होगा।
तो ba programme के बच्चे जिनका फर्स्ट फेज Second Semester का Internal Assessment छूट गया था, वो सारे के सारे बच्चे इस datesheet को डाउनलोड कर लीजिए और इसके हिसाब से आपको अपना पेपर चेक कर लेना कौन सा पेपर आपका किस डेट को होने वाला है। तो ये Internal Assessment देना ज़रूरी होता है, कंपलसरी होता है। तो अब आपका ये second phase है और Internal Assessment अब आपको छोड़ना नहीं है। और हाँ, आखिरी में इंपॉर्टेंट चीज़, आप जब लॉगिन करते हैं या जब Internal Assessment देते हैं तो बहुत तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। उसके लिए देखिए यहाँ पर एंड में कुछ फ़ोन नंबर्स गिवन है, ठीक है। तो आखिरी जो पॉइंट है 9 नंबर का, वहाँ पर ये फ़ोन नंबर्स गिवन है। आप इनमें से किसी भी फ़ोन नंबर पर कॉल करेंगे और अपनी प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे। या मैंने कितनी बार बताया है आपको, जब दिक्कत आती है तो उसका स्क्रीनशॉट लीजिए और SOL को उसको मेल कर दीजिए। एटलीस्ट आपके पास प्रूफ होगा कि आपने SOL को अपनी कंप्लेंट दर्ज करा दी, ठीक है। तो BA programme second semester internal assessment second phase की datesheet मैंने आपको बता दी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डोंट वरी, वहां जाकर आप datesheet इजीली अपनी डाउनलोड कर पाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना और अगर वैल्यूएबल लगा हो तो यार शेयर कर देना, बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसकी सख्त ज़रूरत है इस वीडियो की। Thank you very much, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक विजय गुप्ता साइनिंग ऑफ।